विपिन त्रिपाठी विचार मंच द्वाराहाट द्वारा 30 अगस्त 2021 को कुमाऊं इंजीनियरिंग कॉलेज द्वाराहाट में एक वृक्षारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस आयोजन में विपिन त्रिपाठी विचार मंच के समस्त सदस्यों एवं आम नागरिकों ने हिस्सा लिया। इस कार्यक्रम में श्री त्रिपाठी की याद में वृक्षारोपण किया गया। यह वृक्षारोपण कार्यक्रम विपिन त्रिपाठी विचार मंच के बैनर तले आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में doctor Sijwali, Shri K P S Adhikari ji, Shri Lakshmi Chand Tripathi ji, Shri Ramesh Chand Tripathi ji, Shri Anil Chaudhary ji और बी के ई टी के कुल सचिव डॉक्टर अजीत जी, पी के पांडे जी और साथ में श्री वीरेंद्र बजेठा जी और अनेकों गणमान्य सदस्यों ने इसमें प्रतिभाग किया। कार्यक्रम में डॉक्टर ज्योति त्रिपाठी ने बताया कि यह कार्यक्रम प्रतिवर्ष त्रिपाठी जी की पुण्यतिथि पर आयोजित किया जाएगा। उनका कहना था कि त्रिपाठी जी को पर्यावरण से बहुत अधिक प्रेम था। वो कहा करते थे कि जो घरों में हमारे फलदार वृक्ष होते हैं, उन फलदार वृक्षों में त्रिपाठी जी कहते थे कि जैसे आप उसके पूरे फल न खाएँ, कुछ फल आप उन पेड़ों में ही छोड़ दें ताकि उनको चिड़िया या अन्य पक्षी खा सकेंगे, उनको भी भोजन मिल सकेगा। ऐसी सोच वाले व्यक्ति की याद में वृक्षारोपण करना एक अपने आप में बहुत ही सौभाग्यशाली था। इन, इस कार्यक्रम में विभिन्न प्रकार के पौधे लगाए गए, जिनमें बुरांस के पौधे लगाए गए, काफल के पौधे लगाए, अमरूद इत्यादि के पौधे भी लगाए गए। आप देख सकते हैं अनिल चौधरी जी इस समय कार्यक्रम और विपिन त्रिपाठी विचार मंच के अध्यक्ष श्री के पी एस अधिकारी जी, महामंत्री श्री त्रिपाठी जी ये वृक्षारोपण का कार्यक्रम कर रहे हैं, जिसमें श्री रमेश त्रिपाठी जी अपना सहयोग दे रहे हैं और साथ में कई महिलाओं ने, बच्चों ने भी इस कार्यक्रम में प्रतिभाग किया। कार्यक्रम के तहत पौधों के सुरक्षा के लिए ट्री गार्ड लगाए गए और यह संकल्प लिया गया कि इन पौधों को लगाना ही नहीं, बचाना भी है। इस अवसर पर लोगों ने बढ़ चढ़ कर प्रतिभाग किया और बड़ी ऊर्जा के साथ इस कार्यक्रम को संपन्न किया। केईसी के आँगन में इन पौधों को मुख्य भवन के पास रोपित किया गया है और पौधों के चारों ओर ट्री गार्ड लगाए गए हैं। साथ ही इस कार्यक्रम में केईसी के माली के पद पर कार्यरत श्री गिरीश जी द्वारा अत्यधिक सहयोग किया गया। श्री महेश चंद्र त्रिपाठी जी वृक्षारोपण करते हुए साथ में श्री बहादुर सिंह बिष्ट जी भी अपना सहयोग इस कार्यक्रम में दे रहे हैं और सभी लोगों ने संकल्प लिया कि इनका संरक्षण भी किया जाएगा, जिसके लिए श्री गिरीश जी ने सहर्ष इसको स्वीकारा और यह बताया कि वो इस कार्यक्रम को सफल बनाएँगे और साथ में इन पौधों की देखरेख भी करेंगे। इस अवसर पर आप देख सकते हैं श्री गिरीश जी ट्री गार्ड लगाने में पूर्ण सहयोग अपना कर रहे हैं। कंटरमैन जमुना प्रसाद तिवारी इस कार्यक्रम में अपना सहयोग कर रहे हैं और डॉक्टर ज्योति त्रिपाठी जी, इस डॉक्टर ज्योति त्रिपाठी जी के साथ भंडारी मैम और ये उनके त्रिपाठी जी के पौत्र भी इस कार्यक्रम में हिस्सा ले रहे हैं। आप देखिए यहाँ पर एक ये काफल का वृक्ष उनके द्वारा लगाया जा रहा है और काफ़ी खुशनुमा माहौल है। जिस प्रकार की प्रकृति से प्रेम था त्रिपाठी जी को, सभी लोगों ने संकल्प लिया कि हम उस उस प्रेम को, उस स्नेह को और आगे बढ़ाएँगे और प्रतिवर्ष उनकी पुण्यतिथि पर उनको श्रद्धांजलि देते हुए वृक्षारोपण भी करेंगे और उनका संरक्षण भी करेंगे। वीरेंद्र बजेठा जी आप देख सकते हैं वृक्षारोपण कर रहे हैं, साथ में यश तिवारी जी वृक्षारोपण कर रहे हैं, साथ में गिरीश जी उनका सहयोग कर रहे हैं और सभी पौधों के चारों ओर ट्री गार्ड लगाए जा रहे हैं ताकि इनको सुरक्षा मिल सके। श्री अनिल चौधरी जी पूर्व नगर अध्यक्ष द्वाराहाट आप पूरा सहयोग इस कार्यक्रम में कर रहे हैं और केईसी के कुल सचिव श्री डॉक्टर अजीत जी ने सहयोग किया और साथ में आप देख सकते हैं इस समय जो वहाँ के माली पद पर कार्यरत हैं श्री गिरीश जी, उनको सम्मानित किया जा रहा है कि आपने इस संरक्षण का एक जो दायित्व लिया है इसके लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं और केपीएस अधिकारी सर सभी का आभार व्यक्त कर रहे हैं और ये संकल्प ले रहे हैं कि हम जो ये वृक्ष लगाए गए हैं इन सभी वृक्षों का संरक्षण भी कर पाएँ। इसके लिए प्रत्येक सदस्य और प्रत्येक पर्यावरण से जुड़ा व्यक्ति इस कार्य में आगे आएगा। और केईसी के इस प्रांगण में ये जो विपिन त्रिपाठी विचार मंच द्वारा वृक्षारोपण कार्यक्रम किया गया, इसके लिए ये भी निर्धारित किया गया कि प्रतिवर्ष इसको अलग-अलग स्थानों में कार्यक्रम को लगाया जाएगा, इसको मनाया जाएगा और इसके जरिए संरक्षण का पाठ जो त्रिपाठी जी ने पढ़ा है उसको आगे बढ़ाया जाएगा, उनके पर्यावरण संरक्षण संबंधी कार्यों को आगे बढ़ाया जाएगा और सभी लोगों ने इसमें बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और संकल्प लिया। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि त्रिपाठी जी का पर्यावरण के प्रति बहुत अधिक प्रेम था, स्नेह था। जो विपिन त्रिपाठी विचार मंच है, जो एक गैर राजनीतिक मंच है, उस मंच ने संकल्प लिया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस संरक्षण कार्यों से हम जोड़ेंगे और साथ में इस संरक्षण कार्य को आगे बढ़ाते हुए इसमें बच्चों की विभिन्न प्रकार की प्रतियोगिताएँ भी संपन्न कराई जाएँगी और यह वृक्षारोपण कार्यक्रम सफल रहे, इसके लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा युवा पीढ़ी को भी इस वृक्षारोपण कार्यक्रम से जोड़ेंगे और साथ में संकल्प लेंगे। सभी लोगों ने बड़े हर्षोल्लास के साथ विचार मंच के इस कार्यक्रम में सहभागिता दी और यह संकल्प लिया कि वृक्षारोपण, पर्यावरण संरक्षण या जैव विविधता संरक्षण के लिए हम सब साथ में हैं ताकि आने वाली पीढ़ी के भविष्य को उज्जवल बनाया जा सके। आने वाली पीढ़ी इस संरक्षण कार्य को आगे ले जाएगी, इसके लिए अधिक से अधिक लोगों को जोड़ा जाएगा। इस अवसर पर डॉक्टर अजीत, श्री चौधरी साहब और साथ में अनिल चौधरी जी के साथ साथ श्री लक्ष्मी चंद्र त्रिपाठी जी ने भी इस अवसर पर अपने विचार रखे और लोगों से संरक्षण कार्यों के लिए आगे आने का आह्वान किया।
आज विपिन त्रिपाठी की पुण्यतिथि में यादगार स्वरूप हमने ये वृक्षारोपण कार्यक्रम यहाँ आयोजित किया और इनकी प्रगति का हम निरंतर खबर रखेंगे। हमारे विचार मंच की प्रगति और इन वृक्षों की प्रगति आपस में मिली रहे। अगर ये कहीं पे कमज़ोर पड़ेंगे तो हम सोचेंगे हमारे विचार कमज़ोर पड़ गए हैं और हमारे विचार अगर मज़बूत होंगे तो ये वृक्ष भी मज़बूत होगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ कि ये वृक्ष कल को एक बड़े वृक्ष के रूप में हम सबको छाया प्रदान करेंगे, ये हमारा प्रयास रहेगा। धन्यवाद।
BIPIN TRIPATHI विचार मंच के तत्वाधान में आयोजित वृक्षारोपण कार्यक्रम में आज हमने ये पौधे लगाए हैं और हम उम्मीद करते हैं कि पौधे बहुत बड़े होंगे और ये पर्यावरण में अपना सहयोग करेंगे।